ओम शांति। Aaj ki Murli Saar Kavita 11 अक्टूबर 2022। बाबा कहते, मीठे बच्चे, तुम रूहानी ब्राह्मण हो, तुम्हें बहुत प्यार से रहना है। बाप का परिचय देने की आपस में राय करना है। जब बुद्धि में निश्चय हो, भगवान हमें पढ़ाते हैं, तभी पढ़ाई रोज ही पढ़ कर ऊंचा भाग्य बना सकते हैं। सौभाग्य बाप से लेना है, इसलिए हमें अब पढ़ना है। यदि क्लास में नहीं भी आ सकते, घर में ही मुरली पढ़ना है। विनाश का है समय चल रहा, बाप से सच्ची प्रीत रखना है। एक बाप की सच्ची याद से आत्मा को पावन करना है। स्वराज्य के साथ बेहद की वैराग्य वृत्ति धारण करना है। ऐसी धारणा करने वाले सच्चे राज ऋषि अब बनना है। जो सच्चे राज ऋषि हैं उनका लगाव कहीं ना हो सकता, चाहे व्यक्ति वस्तु या स्व में झुकाव कभी ना हो सकता।
राज ऋषि राजा के साथ साथ बेहद के वैरागी होते हैं। पुरानी दुनिया से संकल्प मात्र लगाव से न्यारे होते हैं। राज ऋषि के स्व के वश में मन बुद्धि संस्कार सभी होते। समझदार वो हैं जो बाबा को अपना आधार बना लेते। राज ऋषि के स्व के वश में मन बुद्धि संस्कार सभी होते। समझदार वह हैं जो बाबा को अपना आधार बना लेते। समझदार वह हैं जो बाबा को अपना आधार बना लेते। ओम शांति। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। नमस्ते।